Hello everyone, मेरा नाम Nishit and welcome to crazy GK trick. देखिए, Profit and Loss का चैप्टर हमारा चल रहा है। मैं आज आपके लिए 10 most important question based on latest pattern लेकर आया हूँ, यानी जो सबसे नए प्रकार के क्वेश्चंस हैं जो आपको आगे आने वाले एग्जाम्स में देखने मिल सकते हैं। चाहे आप प्री दे रहे हो, मेंस दे रहे हो, चाहे आप NTPC दे रहे हो, CHSL, CPO, कोई भी एग्जाम आप आगे दे रहे हैं, तो ये 10 बहुत ही इंपॉर्टेंट और लेटेस्ट पैटर्न के ऊपर क्वेश्चंस हैं जो कि आगे आपको एग्जाम में देखने मिल सकते हैं। तो क्वेश्चंस का लेवल बहुत ही अच्छा होने वाला है, बहुत ध्यान से देखिएगा, इन सारे 10 क्वेश्चंस को समझने की कोशिश करिएगा, क्योंकि यहाँ से डेफिनेटली आपको कुछ क्वेश्चंस एग्जाम में ज़रूर फंसेंगे। दूसरी बात, अगर आप चाहते हैं कि मैं इसी प्रकार के 10 या 15 या कुछ नए टाइप के क्वेश्चंस हर चैप्टर से निकाल कर लाऊं आपके लिए, जिनको देखकर आप at least last minute revision के लिए आप बिल्कुल देख सकते हैं, तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। तो मैं आपके लिए हर चैप्टर के लिए, हर चैप्टर में से कुछ ऐसे क्वेश्चंस उठाकर लेकर आऊँगा जो कि लेटेस्ट पैटर्न पर होंगे और आपके लिए लास्ट मिनट रिवीजन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं हमारे आज के सेशन को। तो चलिए बिना देरी किए इस पूरे क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं। यदि कोई दुकानदार वस्तु पर 10% और 12.5% अधिक चिन्हित करता है और फिर 20% और 16.66% के दो क्रमिक छूट देता है, यदि वह मार्कअप और छूट प्रतिशत को उल्टा कर दे तो उसे 333 रुपये अधिक प्राप्त होते हैं। नए विक्रय मूल्य का पता लगाएं। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिए क्या बोला है। उसने पहले दो बार मार्कअप बढ़ा दिया। दो बार मार्कअप करने का मतलब पहले उसने 10% बढ़ाया और फिर उसने 12.5% बढ़ाया। बोलिए क्लियर है। फिर उसने क्या किया, दो बार छूट दिया है, डिस्काउंट दिया है, कितने कितने की, फिर उसने 20% की डिस्काउंट दी है और उसने 16.66% का दूसरा बट्टा दिया है। बोलिए क्लियर। तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ 10% बढ़ा गया या बढ़ गया, तो मैं कैसे बोलूँगा इसको, 10% बढ़ने का मतलब 1/10 से बढ़ जाना, यानी 11/10 हो जाना। फिर यहाँ पर अगर मैं देखूं तो 1/8 से बढ़ेगा, यानी कितना हो जाएगा, 9/8। यहाँ पर देखिए कम करना है तो 1/5 से कम करेंगे तो कितना आएगा, 4/5 आएगा। यहाँ 1/6 से कम करेंगे तो कितना आएगा, ये आएगा 5/6। बोलिए क्लियर है। तो ये कुछ प्राइस था, पहले कुछ एक्स रहा होगा या जो भी रहा होगा प्राइस, इसको पहले इतना बढ़ाया, फिर और इतना बढ़ाया, फिर डिस्काउंट देके इतना कम किया, फिर डिस्काउंट देके और इतना कम किया। कुल मिलाकर अगर मैं आपसे देखूं तो यहाँ पर ये जो मेरे पास फ्रैक्शन निकलेगा ये कितना निकलेगा, कैंसिल आउट करते चलें, 3 से काट लें कितनी बार में, ये 3 से कटेगा 3 बार में, ये 3 से कटेगा 2 बार में, 4 और 8 दो बार में कटेंगे, तो ऊपर अगर मैं देखूंगा तो 33 आएगा और नीचे अगर देखूंगा तो 40 आएगा। तो देखिए यहाँ पर अब ये जो फ्रैक्शन मुझे मिला है ये क्या है, ये बेसिकली एसपी और सीपी है।
कैसे? चालीस रुपए का अगर खरीदा होगा तो तैंतीस में बेचा होगा। बोलिए क्लियर है? कैसे इसको समझिए, दस बटे ग्यारह बटे दस का मतलब क्या था कि दस में लिया होगा तो ग्यारह में बेचा होगा। आठ बटे नौ का मतलब क्या होता है, आठ से बढ़ा के नौ किया। बीस परसेंट बट्टा दिया, बीस परसेंट बट्टा देने का मतलब एक बटा पाँच कम किया, यानी पाँच में खरीदा होगा तो चार में बेच दिया, और अगर एक बटा छः का बट्टा दिया यानी छः से कम करके पाँच में बेच दिया। तो बेसिकली आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर ये जो नीचे सब जगह ये दिख रहा है, ये आपको सीपी दिख रहा है। तो टोटल सीपी कितना हो गया, सबको मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टी, और टोटल एसपी कितना हो गया थर्टी थ्री। यहाँ तक मेरे ख्याल से आपको बात क्लियर। क्वेश्चन की नेक्स्ट लाइन क्या बोली है, यदि वह मार्कअप और छूट परसेंटेज को उल्टा कर दे, यानी अब जो मेरे डिस्काउंट परसेंट थे, ये डिस्काउंट अब ये मेरे मार्कअप बन जाएंगे, यानी अब मुझे इसको बीस परसेंट से बढ़ाना होगा और सोलह दशमलव छः छः प्रतिशत से फिर बढ़ाना होगा, और उसके बाद जो मेरे मार्कअप थे वो डिस्काउंट बन जाएंगे, यानी अब मैं दस परसेंट से कम करूंगा और फिर मैं साढ़े बारह परसेंट से कम करूंगा। तो ध्यान से देखते जाइए, एक बटा पाँच से बढ़ाना है यानी कितना हो जाएगा छः बटा पाँच, एक बटा छः से बढ़ाना है यानी कितना हो जाएगा सात बटा छः, एक बटा दस से कम करना है, ध्यान रखिएगा कम करना है, तो ये कितना हो जाएगा नौ बटा दस, और यहाँ पर एक बटा आठ से कम करूंगा तो कितना हो जाएगा सात बटा आठ। अब इन सबको कैंसिल आउट कर लेते हैं, छः से छः कैंसिल हो गया, बोलिए क्लियर है। अब इन सबको कैलकुलेट करने के बाद मैं यहाँ पर देखूंगा कि मुझे कितना मिल रहा है, तो देखिए ऊपर मुझे मिलेगा फोर फोर्टी वन अपॉन नीचे क्या मिलेगा मुझे चार सौ, ये है मेरा एस पी अपॉन सी पी। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, ये पुरानी कंडीशन थी, ये नई कंडीशन है, दोनों ही कंडीशन में सीपी तो सेम होना चाहिए ना, क्योंकि यहाँ पर भी सीपी है और यहाँ पर भी सीपी है और सामान तो सेम था। तो मैं इसको चार सौ बना देता हूँ, चार सौ बनाना बहुत आसान है, ये हो जाएगा तीन सौ तीस बटे चार सौ। बोलिए क्लियर है। तो अब मैं बोल सकता हूँ कि सामान अगर चार सौ का था तो अभी भी चार सौ का ही है, पहले इसको तीन सौ तीस में बेच रहा था, अब चार फोर फोर्टी वन में बेच रहा है। बोलिए क्लियर। कितने का अंतर आया, माइनस करेंगे तो अंतर कितने का आएगा, अंतर आएगा एक सौ ग्यारह का, जो कि रुपए में कितने के बराबर है। तो आपसे बोला गया देखिए तीन सौ तैंतीस रुपए अधिक मिलता है, यहाँ तीन सौ तीस मिल रहा था, यहाँ चार सौ इकतालीस मिल रहा है, फोर फोर्टी वन मिल रहा है, कितने का अंतर है एक सौ ग्यारह का, यानी एक सौ ग्यारह रुपये कितने के बराबर, तीन सौ तैंतीस के बराबर। तो एक की वैल्यू तीन रुपए के बराबर, और अगर एक की वैल्यू तीन रुपए तो आपसे क्या पूछा गया है क्वेश्चन में, नए विक्रय मूल्य का पता लगाएं। नया विक्रय मूल्य तीन सौ तीस था या फोर फोर्टी वन था, ऑब्वियसली फोर फोर्टी वन था, तो फोर फोर्टी वन इंटू थ्री कर लेंगे, कितना आएगा तीन एकम तीन बारह एक तेरह, तेरह सौ तेईस, यानी option D will be the right answer. मेरे ख्याल से आपको ये क्वेश्चन समझ में आया, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था, शब्दों में उलझाने की कोशिश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बिना देरी किए।
चलिए क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं क्या लिखा हुआ है। रामू एक रुपए में पंद्रह नग खरीदते हैं। पंद्रह सही पाँच बटा तेरह का लाभ अर्जित करने के लिए उसे एक रुपए में कितने नग बेचना चाहिए। सबसे पहले इसको समझ ले, पंद्रह सही पाँच बटे तेरह का मतलब क्या होता है। अगर मैं इसको फ्रैक्शन में कन्वर्ट करूंगा तो ये होता है दो बटे तेरह का। ध्यान रखिएगा ये दो बटे तेरह का प्रॉफिट है। बोलिए क्लियर है, ये दो बटे तेरह का प्रॉफिट है। दो बटे तेरह का प्रॉफिट का मतलब तेरह पे दो प्रॉफिट, दो बटे तेरह का मतलब तेरह पे प्रॉफिट कितना, दो। तो अगर मैं एसपी की बात करूंगा यानी कुल मिलाकर मुझे मिलना कितना चाहिए, तो तेरह पर दो अधिक मिलना चाहिए यानी पंद्रह मिलना चाहिए। कितने पे, तेरह पर। अगर ये बात नहीं समझ में आई कोई दिक्कत नहीं, दूसरा तरीका देख लेते हैं इसको ज़्यादा बेटर समझने के लिए। सबसे पहले तो ये समझे कि इक्वेशन कैसे लिखनी है। मुझे एक रुपये में कितना मिला, पंद्रह नग मिले। बोले क्लियर है। मुझसे क्या बोला गया है, मैं एक रुपये में कितना सामान बेचूं, सपोज एक्स सामान बेचूंगा और मुझे इसका कितना मिलना चाहिए, मुझे इन सामानों का इतना प्रॉफिट मिलना चाहिए यानी इतना अधिक मिलना चाहिए। और हमने बोला था अधिक मिलने का मतलब सौ पे इतना बढ़ा देंगे और सौ पे इतने बढ़ाने का मतलब सौ प्लस पंद्रह सही पाँच बटे तेरह, इतना परसेंट मुझे मिलना चाहिए। अब आप बोलेंगे ये कैलकुलेशन कुछ ज़्यादा खतरनाक हो गया क्या? बिल्कुल नहीं। एक्स गुणित ये हो जाएगा एक सौ पंद्रह पाँच बटे तेरह। बोलिए क्लियर है। अब इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो कितना आएगा, तो इसको सॉल्व करने पर मुझे पता चलेगा कि ये एक बराबर एक्स का कितना है। यहाँ पर ये इसका अगर मैं फ्रैक्शन निकाला था तो मैंने बोला था दो बटे तेरह, तेरह पे दो बढ़ेगा तो हो जाएगा पंद्रह, तो मैं बोल सकता हूँ ये है पंद्रह बटे तेरह। बोलिए क्लियर है। तो अब यहाँ पर क्या करना है, पहली इक्वेशन और दूसरी इक्वेशन को इक्वेट कर दो या सिंपली डिवाइड कर दो। अगर मैं इन दोनों को इक्वेट करूंगा तो पंद्रह बराबर एक्स का पंद्रह बटे तेरह, तो पंद्रह से पंद्रह कैंसिल, एक्स की वैल्यू तेरह। यानी अगर आपको इतने का लाभ चाहिए तो आपको कितनी वस्तुएं बेचनी होगी एक रुपए में, तेरह वस्तुएं बेचनी होगी, यानी option B will be the right answer. अब देखिए इसको करना कैसे है, ये एक तरीका हो गया, बहुत ही सीधा सा तरीका है, इसको हमेशा ध्यान रखेंगे आप। किस तरीके से लिखेंगे आप इसको, S P equals to C P का कुछ परसेंट के रूप में लिखेंगे। अगर प्रॉफिट हुआ होगा तो सौ के ऊपर, जैसे यहाँ पर प्रॉफिट हुआ तो सौ के ऊपर मैंने बढ़ाया, एक सौ पंद्रह से ही पाँच बटे तेरह लिखा। लॉस होता तो सौ के नीचे कर देता, यानी माइनस कर देता सौ में से। तो मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया। नहीं समझ में आया तो दूसरा तरीका देखिए, मैंने अभी आपको क्या बोला था, इतने का प्रॉफिट चाहिए, इतने का प्रॉफिट का मतलब तेरह में दो का मुनाफा, यानी चाहिए कितना, पंद्रह। बोलिए क्लियर है, तेरह में मुझे कमाना है पंद्रह। ये बात समझ में आई आपको? अगर ये समझ में आ गया तो फिर इतनी दिक्कत नहीं होगी आपको इस क्वेश्चन में। आप इसको सिंपली एक लाइन में कैलकुलेट करके ख़त्म कर सकते हैं। कैसे, देखिए एक रुपये में आपको मिला पंद्रह वस्तुओं का क्रय मूल्य, आपको एक रुपये में कितना चाहिए? एक्स वस्तुओं की क्रय मूल्य का पंद्रह बटे तेरह। पंद्रह बटे तेरह कहाँ से आया ये बोला ना मैंने, तेरह में दो चाहिए ज़्यादा यानी पंद्रह चाहिए, तो पंद्रह बटे तेरह चाहिए। अब आप इन दोनों इक्वेशंस को डिवाइड कर लें सिंपल, सीपी से सीपी कैंसिल, पंद्रह से पंद्रह कैंसिल, एक्स की वैल्यू तेरह आ जाएगी बहुत ही सीधे तरीके से। तो मेरे ख्याल से आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। अब देखिए ये थोड़ा सा पुराना पैटर्न भी बोल सकता हूँ, आजकल सीपी कॉमन नहीं देता, ज़रूरी नहीं वो, सॉरी एसपी, आजकल एसपी कॉमन नहीं देता, ज़रूरी नहीं वो बोले कि एक रुपये में बेचा और एक रुपये में ही खरीदना है, या एक रुपये में खरीदा है तो एक रुपये में ही बेचना है। वो बोल सकता है कि चार रुपये में खरीदा था, पाँच रुपये में बेचना है, पर मेरे को इतना प्रॉफिट चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इस टाइप का। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन बिल्कुल इसी पैटर्न पर है। क्या बोला है, रामू अट्ठारह नग नौ रुपये में बेचता है तो दस परसेंट की हानि होती है। कितने रुपए में बेचा? नौ रुपये में। नौ रुपये में उसको क्या मिलेगा? अट्ठारह नग की जो भी क्रय मूल्य थी इसका केवल नब्बे परसेंट मिलेगा। ये मैंने जो लिखा ये समझ में आया आपको? कितने रुपए में बेचा? नौ रुपए में बेचा। तो नौ में आपको क्या मिला? आपको अट्ठारह नग का दस परसेंट की हानि हो गई, यानी आपको अट्ठारह नग के क्रय मूल्य की केवल नब्बे परसेंट मिला। दूसरा कंडीशन क्या बोला है, कितने नग उसे छह रुपए में बेचने होंगे अगर वह बीस परसेंट का लाभ कमाना चाहता है। देखिए अब कितने में बेचना है तो एसपी को यहाँ लिखेंगे छः। कितने नग बेचने हैं नहीं पता, पर कुछ नगों का क्रय मूल्य जो भी होगा इसका मुझे 20 परसेंट का मुनाफा चाहिए, और 20 परसेंट का मुनाफा मतलब मुझे चाहिए 120 परसेंट। देखिए पहले हानि हुई थी तो मैंने 10 माइनस कर दिया था, 90 परसेंट लाभ हुआ है 20 का तो मैं 120 कर दूंगा। बोलिए क्लियर है? अब इन दो इक्वेशंस को आप इजीली सॉल्व कर सकते हैं, सिंपल उठा के डिवाइड कर दीजिए, परसेंट से परसेंट कैंसिल, जीरो से जीरो कैंसिल, नौ से ये नौ कैंसिल, छः से ये बारह दो बार में कैंसिल। अब देखिए इस पूरे इक्वेशन को उठा के उधर ले जाइए, two into x into C P equals to यहाँ क्या बचा है अट्ठारह into C P, C P से सी पी कैंसिल, दो से अट्ठारह कितनी बार में, नौ बार में, यानी एक्स की वैल्यू नौ। तो आपको छः रुपये में कितनी वस्तुएं बेचनी होंगी, नौ वस्तुएं बेचनी होंगी, तब जाके आपको बीस परसेंट का मुनाफा होगा। Option A will be the right answer. तरीका ध्यान रख लीजिए, बहुत ही काम का है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। बोलिए क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, बहुत ही अच्छा और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे तो आज के सारे ही क्वेश्चन अच्छे और इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन क्या लिखा है। क्वेश्चन बोला है एक सौ पैंसठ किलो चावल की लागत मूल्य आठ हज़ार पाँच सौ रुपये, अगर एक चौथाई भाग चावल को सोलह प्रतिशत और पाँच बटा आठ भाग को टू एक्स परसेंट लाभ पर बेचा जाता है और बाकी एक्स प्लस ट्वेंटी परसेंट लाभ पर बेचा जाता है, यदि वह 1275 का लाभ अर्जित करता है तो x का मान ज्ञात करें। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा क्या बोलने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पर जो आपको 165 दिया है ना, इसको थोड़ी देर के लिए अगर मैं इग्नोर करूं, क्योंकि मेरे पास फ्रैक्शन है कि एक बटा चार और पाँच बटा आठ। अब ध्यान से देखिए एक बटा चार और पाँच बटा आठ, कुछ ऐसा मान लेते हैं कि अपने पास जो टोटल होगा वो आठ होगा। मैं क्या बोल रहा हूँ, क्योंकि चार और आठ का एलसीएम आठ होता है ना, तो मैंने ऐसा मान लिया कि जो टोटल था मेरे पास आठ था। दिया है क्वेश्चन में 165 पर, फिलहाल मैं इसको नहीं ले रहा, मैं अभी आठ मान के चल रहा हूँ। अगर टोटल मेरे पास आठ था तो इसका एक बटा चार कितना होगा, इसका एक बटा चार दो होगा, इसका पाँच बटा आठ कितना होगा, तो ये पाँच होगा। तो पाँच और दो सात, यानी बचा कितना, एक बचा। बोलिए क्लियर है? मेरे ख्याल से यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। चलिए आगे देखिए, तो आठ में से दो भाग बिके कितने पर, सोलह परसेंट पर, तो दो गुणित सोलह परसेंट ये प्रॉफिट हो गया। पांच भाग कितने पर बिके, पांच भाग बिके हैं टू एक्स परसेंट पर, तो इसमें गुणा कर देता हूँ टू एक्स परसेंट का। और एक भाग बिका है कितने पे, एक्स प्लस ट्वेंटी परसेंट पर, इतने प्रतिशत पर। बोलिए क्लियर। और कुल मिलाकर लाभ कितने का हुआ, कुल मिलाकर लाभ हुआ इतने रुपए का। अब देखिए क्योंकि सब जगह परसेंटेज पर ही बात चल रही थी, तो क्यों ना मैं भी इसका परसेंटेज ही निकाल लेता हूँ। इतना लाभ हुआ है कितने पर, ये 8500 पर। अगर मैं इसका परसेंटेज निकालूंगा तो क्या आएगा, ध्यान से देखिए, eight five double zero one two seven five into hundred, मैंने लाभ बटा क्रय मूल्य गुणित सौ किया ताकि मुझे क्या मिल जाए, मुझे मिल जाए प्रॉफिट परसेंटेज। प्रॉफिट परसेंटेज यहां से निकालूंगा, कितना आएगा, तो मैं बोल सकता हूं यहां से निकालने पर आएगा पंद्रह परसेंट। तो मैं बोल सकता हूं कि इन सारी वस्तुओं का जो भी प्रॉफिट था, इन सब को जोड़कर अगर मैं आठ से भाग देता, आठ से क्यों भाग दिया, क्योंकि टोटल वस्तुएं कितनी थी आठ, तो मुझे कितना मिलता, पंद्रह मिलता। फिर समझिए बात को, दो वस्तुओं पर सोलह परसेंट का प्रॉफिट हुआ, पांच वस्तुओं पर टू एक्स परसेंट का प्रॉफिट हुआ और एक वस्तु पर एक्स प्लस ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हुआ। टोटल आठ वस्तुएं थी, ये मैंने सबका प्रॉफिट किया, आठ से भाग दिया और टोटल जो प्रॉफिट परसेंटेज निकला था वो कितना था, पंद्रह, तो मैंने पंद्रह लिख दिया। आठ को गुणा कर लेते हैं पंद्रह से, कितना आएगा, एक सौ बीस बराबर सोलह दूनी बत्तीस plus ten x plus x plus twenty. बोलिए क्लियर है, यहाँ पर समझ में आ गया आप सभी को। चलिए अब मैं क्या कर रहा हूँ, ट्वेंटी ये हो जाएगा fifty five, sorry fifty two minus कर लेंगे, कितना आएगा, ये आएगा सिक्सटी एट और इधर आएगा इलेवन एक्स, और जब मैं इलेवन से डिवाइड करूंगा तो यहाँ से एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, sixty eight upon eleven, divide करने पर कितना मिलेगा, छः से ही दो बटा ग्यारह परसेंट, यानी option A will be my right answer.
तो मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा। अच्छा क्वेश्चन था, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था। हाँ, अगर आप इसको 165 और फिर यहाँ पर न्यूमेरिकल वैल्यूज़ में फंस जाते, 165 किलोग्राम का यूज़ करते, तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा लेंथी और बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बन सकता था। बट don't worry, अगर आपके पास फ्रैक्शन दिए हुए हैं एक बटा चार, पाँच बटा आठ और बचा हुआ, तो यहाँ पर आप इसको टोटल फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके एलसीएम ले लें और इस तरीके से सॉल्व कर लें, ज़्यादा आसान पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। क्वेश्चन क्या है देखिए, an article is sold at a loss, किसी वस्तु को नुकसान पर बेचा जाता है, यदि वह विक्रय मूल्य को दुगना कर देता है तो उसे लाभ मिलता है जो चौदह दशमलव दो आठ प्रतिशत अधिक है पहले हो रहे नुकसान की तुलना में। लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, ध्यान से सुनिएगा, इस टाइप का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने जरूर मिल सकता है आगे। क्या बोला है आपको? आपको बोला है कि किसी वस्तु को नुकसान में बेचा जा रहा था, सपोज एक्स रुपीज में आप बेच रहे थे तो आपको नुकसान हो रहा था। अब वो आपसे बोल रहा है कि आपने अगर इसका विक्रय मूल्य डबल कर दिया, यानी आपने इसको टू एक्स में बेचा, तो क्या होगा? तो अब देखिए आप सीधा लॉस से प्रॉफिट पर चले गए। अच्छा, लॉस यहाँ हो रहा था और प्रॉफिट यहाँ हो रहा है, तो बीच में कहीं पर सीपी होगा, यानी कॉस्ट प्राइस होगा, जहां पर ना तो प्रॉफिट होगा ना लॉस होगा। अभी आप पहले कॉस्ट प्राइस से कम में बेच रहे थे, अब आप कॉस्ट प्राइस से ज़्यादा में बेच रहे हैं, यानी सीपी जो भी होगा इनके बीच में होगा। ध्यान से सुनिएगा क्या बोला है। ऐसा करने पर क्या होता है, जो लाभ मिलता है वो चौदह दशमलव दो आठ प्रतिशत अधिक है पहले हो रहे नुकसान की तुलना में, यानी मैं बोल सकता हूँ चौदह दशमलव दो आठ प्रतिशत अधिक का मतलब एक बटा सात से बढ़ना, एक बटा सात से बढ़ने का मतलब सात से कितना हो जाएगा, आठ। तो फ्रैक्शन के हिसाब से मैं बोल सकता हूँ कि अगर यहाँ पर लॉस सात का हो रहा था तो अब यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा है आठ का। देखिए तभी तो ये चौदह दशमलव दो आठ प्रतिशत बढ़ेगा ना, सात से आठ होने का मतलब ही तो होता है ना चौदह दशमलव दो आठ प्रतिशत होना। तो पहले अगर नुकसान सात का हो रहा था तो प्रॉफिट हो रहा है अब आठ का। बोलिए क्लियर है? मेरे ख्याल से यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं आपको। चलिए अब ध्यान से देखिए, यहाँ पर इन दोनों के बीच में यहाँ कहीं है कॉस्ट प्राइस। क्या हम कॉस्ट प्राइस निकाल सकते हैं? कहीं पर भी वैल्यू नहीं दी है तो कुछ मान सकते हैं हम। कैसे देखिए, सात और आठ टोटल कितना होता है, पंद्रह। इन दोनों का जो टोटल डिफरेंस है वो कितने का है, पंद्रह का है। इन दोनों का जो टोटल डिफरेंस है वो पंद्रह का है। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, मैं जो एक्स है ना, जो एक्स है मैं इसी को पंद्रह मान लेता हूँ। अगर ये एक्स ना होकर पंद्रह होता तो पंद्रह दूनी ये कितना होता, तीस होता, और इनके बीच का अंतर कितना होता, पंद्रह होता, जिसमें से सात भाग यहाँ होते और आठ भाग यहाँ होते, यानी कॉस्ट प्राइस क्या होता, तो तीस में से अगर आठ कम कर दूंगा तो भी कॉस्ट प्राइस आ जाएगा, या पंद्रह में सात बढ़ा दूंगा तो भी कॉस्ट प्राइस आ जाएगा। कुल मिलाकर कॉस्ट प्राइस होता ट्वेंटी टू, यानी क्रय मूल्य बाईस है, विक्रय मूल्य तीस है, कितने का प्रॉफिट हुआ, आठ कितने पर, बाईस पर, यानी बटे बाईस गुणित सौ, दो से काट लीजिए चार, दो से काट लीजिए ग्यारह, चार बटे ग्यारह का percentage thirty six point three six percent, यानी option A will be the right answer. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िएगा इसको एक और बार समझने के लिए वीडियो को फिर से देख लीजिए, पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको आगे देखने मिल सकता है। चलिए जब तक हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, ये भी बिल्कुल वैसा ही कुछ क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या बोला गया है पढ़ लेते हैं पहले। किसी वस्तु को वन टू थ्री फोर एक हज़ार दो सौ चौंतीस रुपये में बेचने पर नुकसान होता है, इसे टू थ्री वन फोर दो हज़ार तीन सौ चौदह रुपये में बेचने पर पिछले नुकसान से पच्चीस परसेंट अधिक मुनाफा होता है, क्रय मूल्य ज्ञात करें। क्या ये आपको पिछले क्वेश्चन जैसा ही नहीं दिख रहा है? यहाँ पर आपको एक जगह वन टू थ्री फोर पर बेचने पर नुकसान हो रहा था, फिर आपने इसको कहाँ बेचा, टू थ्री वन फोर पर बेचा, तो आपको प्रॉफिट होने लगा। तो आप ध्यान से देखेंगे कि यहाँ नुकसान हो रहा था, यहाँ प्रॉफिट हो रहा है, यानी सीपी इनके बीच में ही कहीं पर है। क्या बोला है आगे? आगे बोला है कि जो प्रॉफिट है वो पच्चीस परसेंट अधिक है मुनाफा होता है, यानी पिछला जो नुकसान हो रहा था ना, इससे पच्चीस परसेंट अधिक यहाँ पर मुनाफा हो रहा है। पच्चीस परसेंट अधिक का मतलब क्या होता है? पच्चीस परसेंट अधिक का मतलब होता है एक बटा चार से बढ़ जाना, यानी चार से कितना हो जाना, पाँच। तो मेरे ख्याल से अब आप यहाँ से ये याद रखिए रेशियो है, तो अब आप यहाँ से इसका क्रय मूल्य या सीपी निकाल सकते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। Option A B C D values भी लिखी हुई हैं, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर इस बात के लिए गौर करूंगा कि किस किस लोगों ने सही आंसर दिया, और नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका सही आंसर भी बताऊंगा आपको। चलिए हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम देखते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर सेवन पर। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या लिखा है? एक दुकानदार को वस्तु को बारह सौ पैंतालीस रुपये में बेचने पर लाभ होता है और चार सौ पैंतालीस रुपये में बेचने पर हानि होती है। लाभ और हानि के अंतर और योग का अनुपात एक अनुपात चार है। अंतर है ये, लाभ और हानि का अंतर और योग का अनुपात एक अनुपात चार है, तो क्रय मूल्य ज्ञात करें। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, ध्यान से समझिएगा आपसे क्या बोला गया है। आपको जो अनुपात बताया गया ना, पहले इसको समझ लीजिए कि इसका अनुपात है लाभ और हानि का अंतर, यानी प्रॉफिट और लॉस का अंतर और प्रॉफिट और लॉस का योग, ये आपको बताया गया है एक अनुपात चार यानी एक बटा चार। अब यहाँ से आप कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दें, दोनों को ऐड कर दें, दोनों को माइनस कर दें, तो यहाँ से पी और एल यानी प्रॉफिट और लॉस का रेशियो क्या निकलेगा, ये निकलेगा पाँच अनुपात तीन का। इसको हमने कंपोनेंडो डिविडेंडो लगा दिया। तो अब यहाँ पर बात समझिए कि पहले मुझे चार सौ पैंतालीस रुपये पर हो रही थी हानि और फिर बारह सौ पैंतालीस पर हो रहा है लाभ, और जो प्रॉफिट और लॉस है, देखिए यहाँ पर लॉस हो रहा होगा, यहाँ पर प्रॉफिट हो रहा होगा, बीच में कहीं सीपी होगी यानी कॉस्ट प्राइस होगी, है कि नहीं। अगर मैं यहाँ पर रेशियो के हिसाब से देखूँ तो लॉस कितना है तीन और प्रॉफिट कितना है पाँच, तो यहाँ से प्रॉफिट और लॉस का रेशियो मुझे तीन पाँच पता चल गया। इन दोनों के बीच में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कितने रुपए का अंतर है, तो आप बोल सकते हैं आठ सौ रुपये का अंतर है। तो तीन और पाँच में तोड़ूंगा तो ये तीन सौ हो जाएगा और ये पाँच सौ हो जाएगा, यानी मैं बोल सकता हूँ यहाँ से तीन सौ आगे आऊँगा तो भी कॉस्ट प्राइस मिल जाएगी, या यहाँ से पाँच सौ पीछे जाऊँगा तो भी कॉस्ट प्राइस मिल जाएगी। यानी कॉस्ट प्राइस कितनी होगी, सात सौ पैंतालीस रुपये कॉस्ट प्राइस होगी। Option A will be the right answer. बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, सिंपल है, समझने के लिए आसान है, बट फिर भी थोड़ा सा घुमाने पर जोर दिया गया है क्वेश्चन में, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर एट। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, इसे इंपॉर्टेंट मार्क कर लें। इस क्वेश्चन में आपको सिर्फ Profit and Loss ही नहीं, आपका मैक्सिमम मिनिमा भी टेस्ट हो जाएगा कि आपको मैक्सिमम मिनिमा कितना आता है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं क्या लिखा है। एक दुकानदार ने 20 किलो संतरे खरीदे और x kilogram संतरे x percent के प्रॉफिट या लाभ पर बेचते हैं और बाकी को 30 माइनस एक्स परसेंट लाभ पर बेचता है। X के किस मूल्य के लिए उसे न्यूनतम लाभ मिलेगा, यानी मिनिमम प्रॉफिट उसको x के किस वैल्यू के लिए मिलेगा। अब ध्यान से देखिए x kilogram भी था, है ना। तो अगर मैं बोलूँ 20 किलोग्राम टोटल था, जिसमें से एक हिस्सा x kilogram का है, तो बचा कितना, तो मैं बोल सकता हूँ बचा 20 माइनस एक्स, है कि नहीं। यहाँ पर उसको कितने का प्रॉफिट हुआ, यहाँ पर उसको एक्स परसेंट का प्रॉफिट हुआ, और यहाँ कितने का प्रॉफिट हुआ, यहाँ 30 माइनस एक्स का प्रॉफिट हुआ। बोलिए क्लियर है। और इन दोनों का जो टोटल होगा ये होगा इसका टोटल प्रॉफिट। तो अगर मैं इस इक्वेशन को ध्यान से देखूं तो जो मेरी प्रॉफिट की इक्वेशन है वो क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस, यहाँ पर इसको सॉल्व करूंगा तो ये आएगा x square minus fifty x plus six hundred. तो अब मैं इसको पूरा लिखूंगा इक्वेशन तो ये आ जाएगी two x square minus fifty x plus six hundred. अब देखिए मुझे इस प्रॉफिट को मिनिमम करना है और मिनिमम करने के लिए मुझे इसको इक्वेट जीरो करना पड़ेगा और एक्स की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। या आप डिफरेंशिएशन भी कर सकते हैं, डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये four x minus fifty equals to zero, तो यहाँ से एक्स की value fifty upon four that is twelve point five, तो इतना ही केजी होगा और इतने ही ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट पर उसको बेचा होगा, यानी option C will be the right answer. तो ये मैक्सिमम मिनिमा का भी कंसेप्ट था, इसको भी ध्यान रखेंगे। तो मेरे ख्याल से आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर, question number nine. Question number nine पढ़ लेते हैं पहले क्या लिखा है। तीन वस्तुएं समान विक्रय मूल्य पर बेचे जाते हैं, ठीक है। पहली वस्तु पर 42.84% का लाभ होता है, दूसरी वस्तु पर 16.66% का नुकसान है और तीसरी वस्तु पर 11.11% का लाभ होता है। यदि कुल सौदे में एक सौ छब्बीस रुपए का लाभ है तो दूसरी वस्तु पर नुकसान का पता लगाएं। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। पहली वस्तु पर क्या हुआ, तो अब मैं बोल सकता हूं पहली वस्तु पर 42.84% का प्रॉफिट हुआ। अब ये प्रॉफिट हुआ है तो मैं बोल सकता हूं कितने से कितना हो गया होगा, तो इसका अगर मैं फ्रैक्शन निकालूंगा तो ये आएगा तीन बटा सात, और तीन बटा सात का मतलब क्या होता है कि ये सात में तीन बढ़ेगा तो कितना हो गया दस। बोलिए क्लियर। दूसरा प्रॉफिट परसेंटेज क्या था, देखिए दूसरा सॉरी लॉस परसेंटेज था 16.66 का, यानी एक बटे छः का नुकसान, एक बटे छः का नुकसान यानी छः से कितना हो गया, पाँच हो गया। और तीसरे के लिए ग्यारह दशमलव एक एक का लाभ, ग्यारह दशमलव एक एक मतलब एक बटा नौ का लाभ, एक बटा नौ का लाभ का मतलब नौ से हो जाएगा दस। क्वेश्चन के शुरुआत में ही बोला है तीन वस्तु समान विक्रय मूल्य पर बेचे जाते हैं, इन तीनों का विक्रय मूल्य समान करने के लिए आप इसको सिंपल दो से मल्टीप्लाई करें, बाकी तो दस हैं ही। तो यहाँ पर ये कितने का हो गया, सात में खरीदा दस में बेचा, ये बारह में खरीदा दस में बेचा, और ये नौ में खरीदा दस में बेचा। तो कुल मिलाकर मैं बोल सकता हूँ कि यहाँ पर इसे तीन का मुनाफा हुआ, यहाँ इसे दो का नुकसान हुआ और यहाँ इसे एक का मुनाफा हुआ। तो कुल मिलाकर सौदे में क्या हुआ, तो कुल मिलाकर मैं बोल सकता हूँ सौदे में दो का मुनाफा हुआ। दो का कैसे, देखिए यहाँ तीन मिले, दो चले गए, फिर एक और मिल गया, तो दो का मुनाफा हुआ जो कि कितने के बराबर है, तो कुल सौदे में 126 का मुनाफा हुआ, यानी दो बराबर अगर 126 रुपए। तो देखिए मुझसे क्वेश्चन में पूछा गया था दूसरी वस्तु पर नुकसान का पता लगाएं, नुकसान भी तो यहाँ पर दो ही का हुआ था, अगर दो की वैल्यू 126 है यानी आंसर भी 126 होगा, ऑप्शन ए। बहुत ही इजी क्वेश्चन था, बढ़िया क्वेश्चन था, मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा। चलिए अब हम चलते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन पर। देखिए हमारा लास्ट क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन में बोला गया है एक व्यक्ति दो मकान बेचता है, प्रत्येक को एक लाख में। पहले मकान पर 20% का लाभ हुआ और दूसरे पर 20% की हानि, कुल सौदे में कितने की हानि। ध्यान से सुनिए, जब भी हमारे सामने ऐसी कोई सिचुएशन आती थी कि जब दो वस्तुओं का एसपी सेम होता है और यहाँ पर मुझे बोला जाता है एक पर 20% का प्रॉफिट और दूसरे पर 20% का लॉस, तो मुझे पता है ना कि मैं फॉर्मूला लगाता था एक्स अपॉन टेन का होल स्क्वायर परसेंटेज का लॉस। बोलिए क्लियर। अब एक्स की वैल्यू 20 रखूंगा तो मैं बोल सकता हूँ कि 4% का लॉस हो गया। अब ध्यान से सुनिएगा जो मैं आपको बोल रहा हूँ, 4% का लॉस होने का मतलब क्या होता है। 4% का लॉस होने का मतलब जो मेरा टोटल 100% था इसमें से 4% चला गया तो मुझे कितना मिलेगा, तो मुझे मिलेगा 96%। ये बात समझ में आई? मुझे मिलेगा 96%। और अगर मुझे 96% मिलेगा तो ये कितने रुपए के बराबर है, तो ये 2 लाख के बराबर है। ये 2 लाख कहाँ से आया?
प्रत्येक मकान को एक लाख रुपए में बेचा गया था तो दो बेचे गए थे तो टोटल मेरी जेब में कितने आए? दो लाख। परसेंटेज के हिसाब से मेरी जेब में कितने आए? 96 परसेंट, क्योंकि चार परसेंट का नुकसान हो गया था, यानी मेरा 96 परसेंट दो लाख के बराबर, तो नुकसान कितने का हुआ था? चार परसेंट का, यानी 96 परसेंट की वैल्यू मुझे दी हुई है, मुझे निकालना कितने की है? चार परसेंट की वैल्यू निकालना है। कैसे निकाल सकता हूँ? अगर 96 को ही देखूं तो 96 क्या है? चार गुणित चौबीस है कि नहीं? और ये अगर दो लाख के बराबर है तो चौबीस को सिंपली डिवाइड कर लेंगे तो चार परसेंट कितने के बराबर? दो बटा चौबीस लाख, सॉरी दो बटा, ये होगा दो बटा चौबीस लाख का मतलब दो बटा चौबीस लाख, एक बटा बारह लाख। और इसे प्लीज़ ज़ीरो में कन्वर्ट मत करिएगा, option B will be the right answer. अगर आपने इसको ज़ीरो में कन्वर्ट किया तो यहाँ से ये जो नंबर है वो डेसिमल में आने लगेगा और आप ऑप्शन देखकर भी आंसर नहीं बता पाएंगे। तो मेरे ख्याल से आपको यहाँ तक का सेशन समझ में आया होगा। ये दस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और अच्छे क्वेश्चंस थे, न्यू पैटर्न पर थे, तो आप इन क्वेश्चंस को बिल्कुल पढ़ के जाइएगा। आपको अगर ये सेशन पसंद आया है, क्वेश्चंस अच्छे लगे, लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलिएगा। Thank you, have a nice day, जय हिंद।